दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाए दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट आज दिशा को ना सिर्फ उनकी एक्टिंग के बलबूत पर जाना जाता है बलकि फिल्मों में आने से पहले दिशा को टाइगर श्रॉफ की गल्फरेंट के नाम से भी जाना जाता था बता दे फिल्मों में आने से पहले ही दिशा की टाइगर से लिंक अप की खबरे आने लग गई थी भले ही दोनों ने इंडस्ट्री में अपनी अलग-अलग फिल्मों से पहचान बनाई हो लेकिन असल में दोनों ने फिल्म बागी दो में साबित कर दिया कि दोनों इंडस्ट्री में कायम रहने के लिए आए है बताना चाहेगे टाइगर से पहले दिशापात समथान के साथ रिलेशन्शिप में थी जी हाँ, पार्थ एक टीवी एक्टर है, एक्टर होने के साथ पार्थ, पोस्ट्फ मॉडल के रूप में भी अपनी पहचान बना चुके है पार्थ ने टीवी के ये है आखिकी, कैसी ये यारिया शो से अच्छी पहचान बनाई है एक समय पर इस शो को दर्शक सिर्फ पार्थ के कारण ही देखना पसंद करते थे वैसे पार्थ ने फिल्म गुगली में भी काम किया था लेकिन अफसोस ये फिल्म रिलीज ही नहीं हो पाई लेकिन फिर भी पार्थ का टीवी की दुनिया में किस्सा कायम है दिशा के बॉलिवुड में आने से पहले वो पार्थ को ही डेट करती थी लेकिन जब से दिशा इंडस्ट्री में आई है उनका दिल टाइगर पर आ गया और अब वो उन्ही के साथ रिलेशन्शिप में है एक रिपोर्ट के मुताबिक पार्थ में साल 2015 में सेक्सियस्ट एशियन में की लिस्ट में टॉप 50 में अपनी जगह बनाई थी लंबे समय से टीवी से गायब पार्थ जल्दी ही शोक असोटी जिंदगी में अनुराग का रोल प्ले करेंगे वही दिशा अभी फिल्म भारत की तैयारियों में लगी है फिल्म की शुटिंग शुरू की जा चुकी है अपनी इस फिल्म में वो पहली बार सल्मान खान के साथ दिखाई देगी अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कॉमेंट और शेय कीजिए ऐसी ही और रोचक खबरे देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को थांक यू